हलो फ्रेंज के आप जानते है उंट के उपर का ये जो पार्ट जिसे हम हम कहते है आखिर वो किस काम में आता है और क्यों होता है उंट को एक बहुती बेहतरीन प्राणी माना जाता है क्योंकि लगबग ये 45 मिलियन सालों से फृत्वी पर जिन्दा है दुनिया के हर प्राणी में कुछ न कुछ अलग खूबी होती है जो कि उसको सब प्राणियों से अलग बनाती है तो उंट की ये खासियत है कि ये गर्म इलाकों और गर्म रेगिस्तानों में काफी दिनों तक बिना पानी पिये रह सकते है उंट गर्म रेगिस्तान में कुछ हपतों तक और कभी कभी तो कुछ महीनों तक बिना पानी पिये लंबा सफरते करते हैं तो आखिर उंट ये केसे कर सकता है? कुछ लोगों का एसा मानना है कि उंट के उपर का जियोपार्ट होता है जिसे हम हम्प बोलते है उंट उसमें पानी स्टोर करता है और मुश्किल समय में वो पानी को थोड़ा-थोड़ा पीता रहता है मगर ये बिल्कुल ही गलत है तो आखिर उंट के उपर ये हम्प होता क्यों है? एसा कहा जाता है कि वातावरं के साथ शंतुलन बनाने के लिए उंट के उपर ये हम्प विकास हुआ है क्योंकि अभी ज़्यदेदर उंट मिडल इस्ट और एशिया के कुछ बागों में पाये जाता है मगर ऐसा कहा जाता है कि उट की उट पत्ती नौर्थ अमेरिका में हुई थी सो वातावरान के साथ अनुकरन करने के लिए ये हम उट को काफी हल्प करते हैं